एलो गाइज, वेल्कम बैक टो आर यूट्यूब चैनल, आप यह जो क्वेशन देख रहा हैंगे यह क्वेशन है, यूनिट्स और मेजर्मेंट, क्लास 11, इसमें यह NCERD है और यह बहुत इच्छा क्वेशन है, अगर आप इस क्वेशन को देखें, तो कहा जा रहा है कि जो क् या फिर एनरजी का एक यूनिट है, जिसमें जो क्यलरी है, वो बराबर होता है, फोर वन तू जूल के, यहां पर आपको गीव है, ठीक है, यहां पर, अब इसके बाद से यह कहा जा रहा है, कि वन जूल इस इकोई टू वन केजी मीटर स्वार्ट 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 साथ तो ताइम है, वो गामा सेकंड के बराबर है, तो आपको शो करना है कि एक केलरी जो होगा, वो उसका मैगनेटिजूड या रखेगा, मैगनेटियूड, यूनिट नहीं, वो इतने के बराबर होगा, यह आपको प्रूव करना है, थिक, तो हम जानते होंगे कि किसी भी एक unit को और अगर किसी भी एक physical quantity को हमें लिखना होगा तो हम physical quantity को क्या लिखेंगे n1 un यानि कि magnitude and unit अगर इसको हम convert करें किसी दूसरे में तो वो दूसरा magnitude और दूसरा unit आ जाएगा अगर माल लिखें हमें लेखना हो five meter तो five क्या है magnitude है or meter क्या है unit है इसको बराबर को सकते कि 500 cm के 500 दूसरा magnitude है और यह दूसरा unit है यह जाएगा n1 यह जाएगा un और इसको हम बदल लिए तो यह हो जाएगा क्या यह हो जाएगा एंटू और यह हो जाएगा यूटू कुछ ऐसा ही यह बराबर होता है आप हमसे क्या कहा गयता जो बदली हुई यूनिट है उसका मैगनिट्यूड निकालना है तो बदली गई पहले तो यह था बदला बाद में गया इसका हमें क्या निकालना है एन तो यह यूटू इधर चला जाए गा यह क्या हो जाएगा एंवन यूवन बाई यूटॉ ठेक है आप इसके वासे देखिये एंवन क्या है एयनन पहले वाले का मैग्नीडिव्ड है और पहले वाले के मैग्नीडिव्ड में तो एंवन की जगा पर हम क्या लग सकते हैं 4.2 जूल अब देखें यूवन यानि की यूनिट और यूनिट से हम क्या निकाल सकते हैं यूनिट से हम निकाल सकते हैं डाइमेंशनल फॉर्मुला अगर आपको याद हो बहुत अच्छे बात है अगर आपको याद है तो अगर नहीं याद है तो बहुत अच्छे बात हमाना नहीं इतब इस सकते हैं कि यहाँ से लख सकते हैं 59 क्या होता हैं जाइड सी बात है कि mass होता है, तो m हो गया, ऐसे ही meter यानि कि length होता है, तो length का square, यानि L का square, ऐसे ही फिर पर, पर का मतलब upon नीचे, फिर second यानि कि time, time का square भी नीचे, नीचे से उपर जाएका, तो क्या हो जाएका, e पर power minus 2, अगर आपको यह याद है तो अच्छे बात नहीं तो आप इस unit से नकाल सकते हैं, ठीक, अब आप देखे, यहीं पर एक table बना लेने, कि अगर पहले unit थी, तो पहले क्या था, हमाल लें, कि जो पहले mass था, वो क्या था, M1 था, बाद में यही mass change होने के बाद से M2 हो गया, फिर length पहले L1 था, change होने के बाद से L2 हो गया, पहल 1 second square है, यानि पहले M1 क्या था, 1, length क्या था, 1 meter, time क्या था, 1 second, ठीक, लेकिन M2, M2 कहा गया, कहा दिया गया है, कहा दिया गया है, अलप के लिए, फिर उसके बाद से length था, यह क्या था, बीटा, फिर time था, वो gamma, सारी चीज़ देगे हैं, लेंस बीटा था, फिर time क्या था, ठीक, बस अब यही value आपको रख देना है, ठीक, अब देखो, पहले वाले का un क्या था, तो M, पर L, फिर उसके बाद से T, अब देखो, L पर कितना 2, और T पर minus 2, तो L पर 2, T पर minus 2, ठीक है, अब क्यूंकि यह पहले वाला था, तो इसलिए हम यहाँ पर 11 कर दिया, ऐसे L2, T2 पर minus 2, यह हो गया, हमारा dimensional formula को रखने के बाद से value, ठीक, अब अगर हम देखें, तो हम इसको क्या लिख सकता है, 4.2 M1 by M2, और फिर इसको किसमा लिखेंगे, क्योंकि दोनों पर power 1 है, तो हम आपर 1 लिख दें, ऐसे ही फिर, L1 by L2, दोनों पर power क्या है, 2 है, ऐसे ही, E1 by T2, और दोनों पर power क्या है, minus 2 है, ठीक, फिर यहाँ पर क्या हो जाएगा, 4.2, अब देखो, M1 के जगा पर हमारी value तो हमें 1 पता है, लेकिन M2 के जगा पर क्या पता है, alpha, और इसको power 1, ऐसे ही, L1 के जगा पर हमें 1 पता है, देखो यहाँ पर, L2 के जगा पर क्या पता है, gamma, और power क्या है, minus 2, ठीक, अब इसके बाद से हमें इसे, यहाँ पर solve कर लेते हैं, यहाँ पर, अब देखे, अगर यहाँ पर 4.2 है, तो हम लेख लें, 4.2, अना, फिर इसको अगर हम reciprocal करेंगे, तो sin इसका minus में हो जाएगा, तो यानि alpha minus 1, इसको reciprocal करेंगे, तो यहाँ का sin minus में हो जाएगा, यानि beta minus 2, यहाँ अल्यदी minus है, यहाँ अल्यदी minus है, जब रहते हैं करेंगे, एक और minus यहाँ और minus plus, यानि gamma पर क्या हो जाएगा, plus 2, और इस तरफ क्या आ रहा था, इस तरफ हर जगा, n2, n2 आ रहा था, यानि is equal to n2, यही हमें प्रूब करना था, कि जो changed magnitude है, वो इसके बराबर होगा, यानि 4.2, alpha पर power minus 1, beta पर minus 2, और gamma पर 2, यही हमें प्रूब करना था, तो उमीद है guys कि आपको यह solution समझ में आया होगा, अगर आपको यह solution समझ में आया तो वीडियो पर लाइक करना ना भूलेगा, चैनल को सब्स्राइब करना ना भूल कर दियन है, उमीद है यह तách करना थाया हुए जिए, पaré गलिए milieu में आया हैं तो समझ में आपको यह ब जापको यहीर अापको यहीर की बें ऑनीर के ऑना भूलेगा क कि आपको यहीं कि आपको यहाया है, उमीद हैं भीडियों कि कि peace बdefense।ब बच्त ब North